हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कैसे हम Zerodha में gtt order लगा सकते हैं। जीटीटी का मतलब ये होता है कि आप किसी स्टॉक को बाय करने वाले हैं और उस स्टॉक का प्राइस अभी हाई चल रहा है तो आप वहां पे gtt order लगा सकते हैं। gtt order एक साल के लिए वैलिड होता है। यदि आप gtt order आज लगाते हैं तो एक साल तक आप उस स्टॉक को बाय कर सकते हैं, आपको मार्केट वॉच करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे ही आप Zerodha ऐप लॉगिन कर लेते हैं तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होती है। तो gtt order लगाने के लिए आप किसी भी स्टॉक के ऊपर gtt order लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे डिस्प्ले में शो हो रहा है तो आपके सामने मैं यहाँ पे सबसे पहले एक्सिस बैंक के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं एक्सिस बैंक के ऊपर क्लिक कर देता हूं तो आपको यहां पे बाय और सेल के ऑप्शन के ऊपर नहीं क्लिक करना होगा, क्योंकि यहां से आप स्टॉप लॉस और टारगेट एक साथ पुट कर सकते हैं या फिर टारगेट लगा सकते हैं, एएम ऑर्डर लगा सकते हैं। लेकिन इसमें ये सिर्फ एक, एक दिन के लिए वैलिड होता है और आपको मार्केट वॉच फिर से करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे आपको एक क्रिएट जीटीटी का ऑप्शन दिखाई देता है, जिसमें आपको ऑर्डर लगाने के बाद एक साल तक मार्केट वॉच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे ही मैं यहाँ पे क्रिएट जीटीटी के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होती है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले उस स्टॉक का प्राइस शो होगा जिस स्टॉक के आप अंदर आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। जैसे यहाँ पे एक्सिस बैंक का अभी रेट नौ सौ तीन रुपये चला हुआ है। तो आप gtt order इसको कभी भी लगा सकते हैं। यदि आप मार्केट का टाइम नाइन से लेकर थ्री थर्टी तक होता है उसके बाद भी आप gtt order लगा सकते हैं, या फिर किसी संडे को जिस दिन मार्केट ऑफ है उस दिन भी आप gtt order लगा सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको टाइप शो होगा, टाइम में आपको बाय ही सेलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी बाय है, किसी स्टॉक को आप बाय करने वाले हैं। और यहाँ पे आप ट्रिगर प्राइस यहाँ से सिंगल ही रहने देंगे क्योंकि ये दो ऑप्शन ऑलरेडी सेलेक्ट होते हैं। तो उसके बाद आता है आपका ट्रिगर प्राइस। ट्रिगर प्राइस में होता है कि आप कितने पे इस स्टॉक को बाय करने वाले हैं। जैसे यहाँ पे नौ सौ तीन रुपये चला हुआ है तो आप यहाँ पे नौ सौ तीन की जगह जैसे यहाँ पे आप डाल देंगे कि मैं इसको आठ सौ पचास पे ऑर्डर को बाय करने वाला हूँ, तो यहाँ पे आठ सौ पचास डाल देंगे और यहाँ पे आपको ऑर्डर, यहाँ पे आपको ऑर्डर लग जाएगा लिमिट के अंदर। यहाँ पे प्रोडक्ट सी एन सी, क्योंकि ये आपका लॉन्ग टर्म के लिए होता है। gtt order आप मोस्टली लॉन्ग टर्म के लिए लगाते हैं। यदि आप एक दिन के लिए लगाने वाले तो वहाँ से आप स्टॉप लॉस और टारगेट एक साथ वहाँ से लगा सकते हैं रेगुलर ऑर्डर में जाने के बाद। इस तरह यहाँ से आप क्वांटिटी ऐड कर लेंगे, आप कितनी क्वांटिटी यहाँ से बाय करने वाले हैं, और उसके बाद यहाँ से प्राइस सेलेक्ट कर लेंगे। आप इसमें कंफ्यूज हो गए कि यह प्राइस और ट्रिगर प्राइस में क्या डिफरेंस होता है। ट्रिगर प्राइस का मतलब ये होता है कि यदि आप एक्सिस बैंक को बाय करने वाले हैं और आठ सौ पचास यहाँ से आपने रेट डाल दिया तो ये आपका आठ सौ पचास आने के बाद यहाँ से एक्टिवेट हो जाएगा और यहाँ से आप इसको बाय कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे आठ सौ पचास डाल देता हूँ तो जैसे ही आठ सौ पचास आएगा यहाँ से मेरा ट्रिगर प्राइस एक्टिवेट हो जाएगा और उसके बाद आठ सौ पचास पे मेरा बाय हो जाएगा। यहाँ से मैं एक या दो रुपये का डिफरेंस भी रख सकता हूँ या फिर इसके इक्वल भी डाल सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे आठ सौ पचास यहाँ पे पुट कर दिया, उसके बाद आठ सौ पचास या आठ सौ उनचास या आठ सौ अड़तालीस यहाँ से मैं पुट कर सकता हूँ, एक या दो रुपये का डिफरेंस भी रख सकता हूँ।
तो इस तरह से यहाँ से ट्रिगर प्राइस और प्राइस के अंदर थोड़ा सा ये डिफरेंस होता है। उसके बाद आपको ये सब पुट कर लेने के बाद यहाँ पे आपको क्रिएट GTT के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको टर्म एंड कंडीशन यहाँ से रीड कर लेनी है। जैसे मैं क्रिएट GTT के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ से मेरा ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। यहाँ पे शो हो रहा है GTT क्रिएट। तो यहाँ से आने के बाद आपको ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक कर देना है। ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एक GTT का ऑप्शन शो होगा, तो यहाँ से आप GTT चेक कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि मैंने एक्सिस बैंक का एक शेयर GTT के अंदर 850 में ऑर्डर लगा दिया है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं इसका रेट अभी नौ सौ तीन रुपये चला हुआ है, तो मैंने 850 का यहाँ से GTT order लगा दिया है। तो यहाँ से आने के बाद इस आप इस स्टॉक को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, इस स्टॉक को कैंसिल भी कर सकते हैं। आप ये सोच रहे हैं कि 850 का मैंने ऑर्डर लगा दिया लेकिन ये 900 से कम नहीं आ रहा है, तो आप यहाँ से 900 भी लगा सकते हैं। तो यहाँ से इस स्टॉक को कैंसिल भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ से आप मॉडिफाई कर सकते हैं कि मैं इसको 900 के ऊपर आएगा तब इसको बाई कर लूँगा। तो यहाँ से मैं नौ सौ रुपये डाल देता हूँ। तो इसके बाद यहाँ से आप प्राइस भी नौ सौ रुपये एंटर कर देंगे और उसके बाद आप मॉडिफाई GTT के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपका मॉडिफाई हो जाएगा। यदि आपने इस स्टॉक को नौ सौ रुपये में, नौ सौ रुपये में, नौ सौ तीन रुपये इसका रेट चला हुआ है तो आप इस स्टॉक को नौ सौ रुपये का आपने GTT order लगा दिया, लेकिन ये स्टॉक अभी मूवमेंट अच्छा दिखा रहा है और इसका प्राइस नौ सौ पचास रुपये चला गया। आपको इस शेयर से कोई उम्मीद नहीं रही तो आप इस स्टॉक को कैंसिल भी कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे एक्सिस बैंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप कैंसिल के ऊपर या डिलीट के ऊपर यहाँ से क्लिक कर देंगे तो ये आपका GTT order यहाँ से डिलीट हो जाएगा। यहाँ से मैंने डिलीट के ऊपर क्लिक कर दिया तो यहाँ से मेरा GTT order यहाँ से डिलीट हो गया। इस तरह से आप किसी भी स्टॉक के अंदर GTT order लगा सकते हैं, उस स्टॉक को मॉडिफाई कर सकते हैं, उस स्टॉक को डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई और इस वीडियो से इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो वहाँ से मुझे कमेंट करके वहाँ से पूछ सकते हैं।